ये जो ये जो ये जो बीस हजार करोड़ रुपए अदानी जी की शेल कंपनीज में हैं, ये किसके हैं? ये बेनामी हैं, किसके हैं?
आखिरकार राहुल गांधी के सवाल का जवाब आ ही गया। एक सवाल जो कि राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मीडिया में, बयानों में, ट्वीट्स में लगातार करते हैं कि अडानी की शेल कंपनियों में लगाए गए बीस हजार करोड़ किसके हैं, कहां से आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुप क्यों हैं, जवाब क्यों नहीं देते? तो पीएम मोदी की तो चुप्पी बरकरार रही, लेकिन पहली बार पहली बार गौतम अडानी सामने आए हैं और राहुल गांधी के सवालों का जवाब दिया है। जी हाँ, जवाब तो निकलकर सामने आया है, लेकिन इस जवाब से कई और सवाल खड़े हो गए और गौतम अडानी और भी बुरी तरह फंसते हुए नजर आ रहे हैं। तो गौतम अडानी की तरफ से इस समय ये जवाब क्यों दिया गया है और इस जवाब ने कैसे और भी ज्यादा बवाल खड़ा कर दिया है, क्या जवाब है, क्या सवाल है, हम आपको एक एक करके बताएंगे। खबर को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले खबर देखिए न्यूज़ 24 की। इसमें लिखा हुआ है कि 2019 से अब तक हमारी कंपनियों ने अपनी हिस्सेदारी बेचकर बीस हजार करोड़ रुपए जुटाए। राहुल गांधी द्वारा लगाए गए आरोपों पर अडानी समूह का जवाब। तो गौतम अडानी कितने बेचारे हैं, आप देख सकते हैं। उनका कहना है, जो अडानी ग्रुप की तरफ से जवाब निकलकर सामने आया है राहुल गांधी के सवाल का, कि बीस हजार करोड़ रुपए कोई बेमानी बेमानी पैसा नहीं है। ये जो पैसा है ये हमने 2019 से अपनी कम, जो दूसरी कंपनियां हैं उसकी हिस्सेदारी बेच कर जुटाया है। तो खुद की नेटवर्थ है गौतम अडानी की 20 लाख करोड़ रुपए के आसपास। अगर बात की जाए अडानी ग्रुप की तो नेटवर्थ निकलकर सामने आती है 20 लाख करोड़ रुपए। लेकिन गौतम अडानी कितने बेचारे हैं कि बीस हजार करोड़ रुपए को जुटाने के लिए 2019 से लेकर 2022 तक, यानी कि पांच सालों तक अपनी हिस्सेदारी बेचते हैं, उसके बाद उस बीस हजार करोड़ रुपए को जुटा पाते हैं, जिस बीस हजार रुपए को लेकर राहुल गांधी लगातार मोदी सरकार से लेकर गौतम अडानी पर हमलावर हैं। तो इस जवाब से आप देख सकते हैं कि कैसे गौतम अडानी खुद फंसते हुए नजर आ रहे हैं। बात कर रहे हैं कि हम 2019 से बेच रहे हैं अपनी हिस्सेदारी, तो 2019 में तो सब कुछ ठीक चल रहा था, आप लगातार अमीर बढ़ते जा रहे थे, लगातार आपका बिजनेस अच्छा परफॉर्म कर रहा था, तो ऐसा क्या हो गया कि आपको अपनी हिस्सेदारी बेचनी पड़ी?
सवाल नंबर एक। और सवाल नंबर दो यहाँ पर ये खड़ा होता है कि बात कर रहे हैं कि 2022 तक हमने अपनी हिस्सेदारी बेची, तो यहाँ पर ये सवाल खड़ा होता है कि 2022 में तो अगर अमीरों की लिस्ट की बात करें तो गौतम अडानी एक या दो नंबर पर थे, एक नंबर तक पहुँच गए। इनकी जो कंपनी थी वो 100 बिलियन के डॉलर के आसपास पहुँच गई। इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, इतना अच्छा बिजनेस कर रहे थे, इसके बावजूद आप देख सकते हैं कि गौतम अडानी ने जवाब देने के लिए क्या रास्ता अपनाया है। और इस रास्ते को अपनाकर सोचा था कि ऐसे वैसे कर कर निकल जाएँगे, लेकिन निकलने की बजाय और भी ज्यादा फंसते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सिर्फ बयान निकलकर सामने आया है, किसी तरह का कोई डॉक्यूमेंट तक नहीं दिखाया गया है। आपको बता दें कि तो बयान तो दिया गया है कि हमने हिस्सेदारी बेची है, लेकिन किसी तरह के पुख्ता डॉक्यूमेंट नहीं दिखाए गए हैं। फिलहाल आपको बता दें कि जब से ये जवाब गौतम अडानी ने दिया है तब से सोशल मीडिया पर लगातार सवाल किया जा रहा है कि गौतम अडानी इतने बेचारे आखिर क्यों बन रहे हो, बीस हजार करोड़ रुपए बताने चाहिए थे, कहाँ से आए? इसको बताने की बजाय बात को क्यों घुमा रहे हो कि हमने हिस्सेदारी बेची, ये किया वो किया। क्योंकि अगर बात करें 2019 की, तब तो हिंडनबर्ग रिपोर्ट भी नहीं आई थी, तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि हिस्सेदारी बेचनी पड़ गई। फिलहाल क्या जवाब दिया गया है, क्या सफाई पेश की गई है गौतम अडानी की तरफ से, आपको बताते हैं, पूरा बयान सुनाते हैं कि किस तरीके से बात को घुमाने की कोशिश तो की गई लेकिन बात घूम नहीं पाई। खबर देखिएगा हिंदुस्तान की, इसमें लिखा हुआ है कि अचानक बीस हजार करोड़ रुपए कहां से आए, आरोपों पर अडानी समूह ने दी सफाई। तो सफाई में कहा गया है कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद संकट से निकलने के लिए संघर्ष कर रहे अडानी समूह ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के आरोपों पर सफाई दी है। अडानी समूह के मुताबिक वर्ष 2019 से अब तक कंपनियों ने अपनी हिस्सेदारी बेचकर दो दशमलव आठ सात अरब डॉलर यानी कि करीब करीब बीस हजार करोड़ रुपए जुटाए। इस रकम में से दो दशमलव पाँच पाँच अरब डॉलर कारोबार में लगा दिए गए, यानी कि दूसरी जगह लग, इन्वेस्ट कर दिए गए। दरअसल राहुल गांधी लगातार अडानी ग्रुप पर आरोप लगा रहे हैं कि राहुल गांधी का आरोप है कि अडानी समूह ने बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश शेल कंपनियों के जरिए किया है। शेल कंपनी कागजों पर चलने वाली फर्म होती है जो आमतौर पर ब्लैक मनी को व्हाइट करने के लिए काम आती है। तो लगातार राहुल गांधी कर रहे हैं कि ये बेनामी पैसा है, सिर्फ कागजों पर दिखाया गया है, कोई कंपनी धरातल पर काम नहीं कर रही है, ब्लैक मनी को व्हाइट किया गया है। इसको लेकर मोदी सरकार चुप क्यों है, जवाब देना चाहिए। तो जवाब मोदी सरकार की तरफ से नहीं आया, लेकिन हाँ गौतम अडानी की तरफ से जरूर आया है।
गौतम अडानी ने कोई डॉक्यूमेंट तो नहीं दिए हैं, लेकिन हाँ ये तो बताया है कि हमने यहाँ से पैसा निकाला, वहाँ से पैसा निकाला, कहाँ से पैसा निकाला, सुनिएगा। लिखा है कि अडानी समूह के मुताबिक अबू धाबी स्थित वैश्विक रणनीति निवेश इकाई इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी यानी कि आईएससी जैसे निवेशकों ने अडानी एंटरप्राइजेस लिमिटेड और अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड जैसे समूह की कंपनियों में दो दशमलव पाँच नौ तीन अरब डॉलर यानी कि लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश किया। प्रवर्तकों ने अडानी टोटल गैस लिमिटेड और आईजीएल से हिस्सेदारी बेचकर दो दशमलव सात आठ तीन अरब डॉलर जुटाए। तो एनर्जी से बेची, आप देख सकते हैं लिमिटेड से बेची, जो गैस लिमिटेड है वहां से हिस्सेदारी बेची, लेकिन इसको लेकर कब कहां क्यों बेचा उसको लेकर किसी तरह के कोई पुख्ता डॉक्यूमेंट आगे नहीं किए गए हैं। ये जवाब उस समय निकलकर सामने आया है जब कर्नाटक चुनाव नजदीक है। लगातार इसको मुद्दा बनाया जा रहा है। कांग्रेस ने तो पोस्टर बैनर तक लगा दिए कि बताओ कि बीस हजार करोड़ किसके हैं। इस पर मोदी सरकार तो चुप ही रही, लेकिन गौतम अडानी ने सफाई दी है। लेकिन सफाई देने में भी उन्होंने अभी तक किसी तरह के कोई डॉक्यूमेंट पेश नहीं किए हैं। अगर गौतम अडानी की बात करें तो इसी तरीके से जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट निकलकर सामने आई तो झंडा लगाकर पीछे उसका भी खंडन कर दिया गया कि ये देश पर हमला हो रहा है, इस तरह की बातें की गई। लेकिन गौतम अडानी का कोई भी ग्रुप्स की तरफ से कोई भी कोर्ट नहीं गया हिंडनबर्ग को चैलेंज करने के लिए। फिलहाल अब आप देख सकते हैं कि उसी तरीके से इस मुद्दे पर भी सफाई तो ली गई है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ लफाजी की गई है। राहुल गांधी का एक ही सवाल है कि बीस हजार करोड़ कहां से आए, किसके हैं, किसने लगाए, ये बेनामी पैसा किसका है, बताना चाहिए। लगातार राहुल गांधी ये सवाल कर रहे हैं। सवाल का जवाब तो दिया गया है, लेकिन कैसे दिया गया है वो तो फिलहाल आप देख ही सकते हैं। गौतम अडानी ने सोचा होगा कि किसी तरीके से बड़ी मुश्किल से जो उनका अडानी ग्रुप है अब ठीक-ठाक स्थिति में काम कर रहा है। लगातार जिस तरीके से राहुल गांधी सवाल कर रहे हैं, क्रेडिबिलिटी डाउन हो सकती है, क्रेडिबिलिटी को बचाने के लिए जवाब तो दिया, लेकिन इस जवाब से कई और सवाल खड़े हो गए। इन सवालों पर आपका क्या कहना है? और जिस तरीके से गौतम अडानी ने बात को घुमाने की कोशिश की है, राहुल गांधी को घुमाने की कोशिश की है, क्या राहुल गांधी घूम जाएंगे या फिर कि ये मुद्दा टल जाएगा? इस पर आपकी क्या राय है? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।